तो दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग मेरे हाथ में देख रहे हो, यह है सैमसंग की तरफ से एक नया स्मार्टफोन फैन एडिशन में, जो है Samsung Galaxy S24 FE। And guys, last year तो हम सबने देख लिया, सैमसंग ने अपने S23 सीरीज में S23 FE लॉन्च किया था एंड वो फोन काफी अच्छा भी है एंड कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो लोगों को पसंद नहीं आ रहा है। तो उस पॉइंट में सैमसंग ने इसमें इंप्रूवमेंट की है या फिर नहीं, जो बैटरी के एंड हीटिंग के जो इश्यूज लास्ट ईयर हम फेस कर रहे थे वो इसमें है या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। मैं आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ इस फोन के बारे में कि यह फोन कैसा है, इसकी फोटो की क्वालिटी कैसी है एंड कैसा ये परफॉर्म कर रहा है। तो चलो दोस्तों, अभी मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, वीडियो को जल्दी से शुरू करता हूँ। एंड सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं इस स्मार्टफोन की डिजाइन से। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप इसको हाथ में होल्ड करोगे ना, तो पहली चीज़ आपको नोटिस में आएगी वो होगी इसकी साइज, क्योंकि दोस्तों इसमें 6.7 इंच की डिस्प्ले मिली है, इस वजह से थोड़ा सा आपको बड़ा फील होगा। वहीं प्रोटेक्शन के लिए दोस्तों आपको इसमें front side and back side दोनों साइड गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस का प्रोटेक्शन मिला है विथ एल्यूमिनियम फ्रेम्स। एंड इसकी जो दोस्तों फ्रेम्स है ना, वो S24 सीरीज में जो हमें मिली है ना फ्लैट फ्रेम्स, वही फ्रेम्स ही है इसमें। राइट साइड आप यहाँ पर देख सकते हो power button and volume button है। ऊपर की साइड आपको यहाँ पर सिम इजेक्टर ट्रे मिलती है, माइक्रोफोन है। नीचे की साइड दोस्तों आपको माइक्रोफोन मिलता है, उसके साथ आपको यहाँ पर speaker and USB type C भी मिलता है। एंड लेफ्ट साइड है वो दोस्तों यहाँ पर पूरी ब्लैंक है, वहाँ पर आपको कुछ नहीं मिलता। एंड बैक साइड आप यहाँ पर देख सकते हो कि ट्रिपल कैमरा सेटअप जो सैमसंग काफी सालों से यहाँ पर अभी कंटिन्यू कर रहा है, तो सेम टू सेम आपको जो S24 है ना उसका ही ये स्मार्टफोन फील देगा। वैसे दोस्तों बताऊँ ना तो तीन स्मार्टफोन है जो सिमिलर लगते हैं, Galaxy S24, Galaxy A55 and तीसरा है S24 FE। वहीं दोस्तों इसमें आपको IP68 की रेटिंग मिली है, रेटिंग काफी अच्छी है, आपको बारिश वगैरह में यूज करना है तो अच्छे लेवल की आपको रेटिंग मिली है, डस्ट की, वाटर की, तो उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बट दोस्तों अगर आप इसको हाथ में होल्ड करोगे ना तो ये बैक साइड से इसकी जो फ्रेम्स है ना वो थोड़ी सी कर्व है एंड फ्रंट साइड से आपको थोड़ी सी शार्प फील देगी। बाकी दोस्तों इसका वेट रखा गया है 213 ग्राम, तो हेवी तो लगने ही वाला है, उसके साथ साइज में काफी बड़ा भी लगने वाला है। एंड ओवरऑल दोस्तों डिजाइन में काफी प्रीमियम लगेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बस एक ही चीज मैंने आपको बोली वो है इसकी साइज की आपको थोड़ा सा बड़ा फील होगा। तो अभी दोस्तों हम देख लेते हैं थोड़ा सा इसकी डिस्प्ले को, तो मैं आपको थोड़ा स्पेस बताता हूँ। इसमें दोस्तों आपको मिली है 6.7 इंच की एक dynamic AMOLED display, refresh rate है 120 हर्ट्ज एंड आपको इसमें HDR10+ का सपोर्ट भी मिलता है। वहीं दोस्तों अगर आप आउटडोर सिचुएशन में जाओगे, बाहर की ओर यूज करोगे, एंड मैंने भी इसको यूज किया है, तो दोस्तों इसकी डिस्प्ले काफी ज्यादा विजिबल रहती है, आपको इसमें पीक ब्राइटनेस मिली है उन्नीस सौ निट्स की। एंड एक चीज है दोस्तों जो हम काफी दिनों से, काफी टाइम से एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इसकी डिस्प्ले के जो बेजल्स है वो सैमसंग पतला देगी या फिर नहीं। तो वैसे दोस्तों मैं आपको बोलता रहा कि नॉर्मल बेजल्स है जो लास्ट ईयर हमें S23 में मिले उससे तो यहाँ पर कम ही है, बट यहाँ पर आप, आप इसका चिन्ह देखोगे ना तो वो थोड़ा सा आपको बड़ा फील होगा। बाकी आप अगर इसकी डिस्प्ले को यूज करोगे तो उसके यूआई के जो एनिमेशन है वो काफी ज्यादा आपको स्मूथ मिलते हैं। मुझे कोई भी ग्लिच या फिर फ्रेम ड्रॉप इसमें देखने को नहीं मिला है। डिस्प्ले काफी ज्यादा स्मूथ परफॉर्म कर रही है, 120 हर्ट्ज रेट के साथ। एंड गाइस ये तो डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले है, तो अगर आप मूवीज वगैरह देखते हो या फिर यूट्यूब पर एच डी आर कंटेंट स्ट्रीमिंग करते हो तो उसमें दोस्तों जो आपको क्वालिटी मिलती है, जो कलर्स मिलते हैं या फिर जो आपको डायनामिक कलर्स के साथ वीडियो मिलती है वो बहुत ही अच्छी है। काफी अच्छे एंड शार्पनेस वाले आपको ये कलर्स निकाल कर देता है। तो गाइस अगर आप मूवीज वगैरह देखना चाहते हो ना तो इसकी डिस्प्ले में पंच होल कैमरा के साथ आपका डिस्प्ले का एंड कॉन्ट्रास्ट स्ट्रीमिंग का एक्सपीरियंस बहुत ही मस्त रहने वाला है। और वहीं दोस्तों अगर आप इसको परचेस करना चाहते हो तो मैं आपको एक एड्रेस देता हूँ, यहाँ पर आप वेबसाइट देख सकते हो भाटिया मोबाइल्स डॉट कॉम, वहां से आपको परचेस करना है तो कर सकते हो वेबसाइट से, या फिर अगर दोस्तों आप सूरत से, गुजरात से कहीं से भी हो आपको उसके बहुत ज़्यादा स्टोर्स मिल जाएंगे, तो स्टोर्स को विजिट करिए, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर आपको ऑफर्स मिलेगी। स्मार्टफोन यूज़ करना है तो लाइव डेमो का भी फायदा उठा सकते हो। एंड अगर आप सैमसंग का फोन सिर्फ वहां से परचेस करते हो तो आपको बहुत सारी सर्विसेज मिलेंगी। तो लेना है तो एक बार विजिट जरूर कर लेना भाटिया मोबाइल स्टोर को, क्योंकि वहां पर डिस्काउंट एंड ऑफर्स हमेशा चलती रहती है। और हाँ दोस्तों, अगर आप वीडियो देखते देखते यहाँ तक आ ही गए हो तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपको ना मुझे बताना है इस स्मार्टफोन के कंपैरिजन आपको कौन से फोन के साथ चाहिए। Samsung Galaxy S23 FE भी है एंड दूसरा सैमसंग S23 भी है। एंड यहाँ पर जो कमेंट बॉक्स मिलता है ना वो आप ही के लिए है, आप बिंदास कमेंट कर देना, मैं भी आपके कमेंट का वेट करूंगा एंड देखते हैं कि इसके साथ कंपेयर करना चाहिए। और उसके साथ दोस्तों एक और रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों ऐसी काफी ज्यादा काम की एंड इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए हमेशा लाता ही रहता हूँ। तो गाइस अभी थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं इसके एक इंपॉर्टेंट पार्ट के बारे में, वो है इसका कैमरा, क्योंकि इतने ज़्यादा पैसे हम खर्च कर रहे हैं तो यहाँ पर कैमरा भी हमारे लिए प्रायोरिटी होती है। तो गाइस यहाँ पर इसमें आपको मेन कैमरा मिला है 50 मेगापिक्सल का, दूसरा कैमरा आपको इसमें मिलता है 8 मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस एंड तीसरा दिया हुआ है 12 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens. And इसमें main camera and telephoto lens इन दोनों में आपको ओएस का सपोर्ट मिलता है। सेल्फी के लिए इसमें दिया हुआ है 10 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। और हाँ गाइस अगर मैं आप थोड़े से आपको इसकी वीडियोग्राफी के बारे में बताऊँ तो आप इसमें एट के थर्टी एफ पी एस की वीडियो रिकॉर्ड कर पाते हो। वहीं दोस्तों आपको फोर के रिकॉर्ड करनी है तो सिक्सटी एफ पी एस तक आप रिकॉर्ड कर पाते हो एंड फुल एच डी भी सिक्सटी एफ पी एस का इसमें सपोर्ट मिलता है। चाहे इसका फ्रंट कैमरा हो या फिर चाहे इसका बैक कैमरा हो, दोनों में ही दोस्तों आपको फोर के सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट इसमें मिलेगा। बट दोस्तों एक चीज़ है जो मैं आपको बोलना चाहता हूँ, अगर आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस की या फिर फुल एच डी सिक्सटी एफ पी एस की वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हो बाय यूजिंग इसका अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, तो वो चीज़ दोस्तों इसमें नहीं है। शायद मेरे ख्याल से ये चीज़ इसमें होनी चाहिए थी, बट आपको इसमें नहीं मिलती है। यहाँ पर अगर आप स्विच करोगे ना अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस पर तो फुल एच डी थर्टी एफ पी एस या फिर फोर के थर्टी एफ पी एस। और दोस्तों एक चीज़ अच्छी है, अगर आप पोर्ट्रेट फोटोग्राफी करना चाहते हो ना तो आपको इसमें one X, two X and three X ऐसे तीन जूमिंग लेवल मिलते हैं। एंड उसमें दोस्तों जो फोटो की क्वालिटी आती है वो मैंने काफ़ी ज़्यादा फोटो ली है। मुझे एक चीज़ नोटिस में आई है दोस्तों कि जो एस ट्वेंटी थ्री एफ ई में हमें फोटोग्राफी की जो फोटो की क्वालिटी मिलती थी ना, उससे अच्छी एंड बेटर क्वालिटी आपको एस ट्वेंटी फोर एफ ई में मिलेगी। वहीं दोस्तों अगर आप मोर में जाओगे ना तो यहाँ पर आपको professional video, professional photography, night, food, panorama, slow motion, hyperlapse, portrait video, dual video recording and single take, इतने सारे यहाँ पर आपको मोड्स मिलते हैं। एंड अगर आप पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर दोस्तों तीन लेवल मिलते हैं, one X, two X and three X, but ये है by using only main camera. और दोस्तों अगर यहाँ पर बात रही सैंपल्स की तो video samples and photo samples ये रहे आपके सामने।
तो दोस्तों अभी आप जो ये वीडियो देख रहे हो ये मैंने नाइट में रिकॉर्ड की है full H D sixty F P S की। एंड यहाँ पर दोस्तों हम शुरू वीडियो में टेलीफोटो लेंस पर स्विच नहीं कर सकते, बट यहाँ पर आप जूम कर सकते हो। तो जूमिंग करने के बाद भी दोस्तों लाइट अच्छी तरीके से यहाँ पर एंटर हो रही है। एंड नाइट में दोस्तों सिक्सटी एफ पी एस की वीडियो में भी अच्छी क्वालिटी मिल रही है एंड ब्राइट वीडियो है। एंड यहाँ पर भी दोस्तों मैं थोड़ा सा जूम करके देखता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि नाइट में भी यहाँ पर मैं टेक्स्ट है जो रीड कर पा रहा हूँ। तो गाइस इस तरीके की सिक्सटी एफ पी एस की वीडियो हमें मिलती है फुल एच डी इसके बैक कैमरा से। ये दोस्तों नाइट की वीडियो थी। अभी यहाँ पर हम और वीडियोस के बारे में बात करते हैं। वहीं दोस्तों आप इस वीडियो को देख सकते हो, यह है full H D sixty F P S की वीडियो। एंड दोस्तों जो मैंने डे लाइट में इसमें वीडियो रिकॉर्ड की है ना, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है, because जो भी कलर्स है, कॉन्ट्रास्ट है या फिर जो एक्सपोजर का लेवल है वो अच्छी तरीके से मेंटेन कर रहा है। एंड यहाँ पर दोस्तों जो आप नेचुरल वीडियो देख रहे हो, आपको कितने अच्छे कलर्स मिल रहे हैं। जैसा भी दोस्तों वेदर है ना वैसा ही यहाँ पर मिल रहा है, क्योंकि अभी मानसून का वेदर चल रहा है तो। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको जूमिंग के लिए ना थर्टी एक्स तक जूम मिलता है इसके मेन कैमरा में, बट वीडियोस में जूम करना चाहते हो तो जूमिंग लेवल पर ऐसी आपको क्वालिटी मिलती है। कलर्स कॉन्ट्रास्ट काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी नेचुरल आपको वीडियो मिलती है। एंड दोस्तों सिक्सटी एफ पी एस की वीडियो है, मैंने काफ़ी ज़्यादा रिकॉर्ड की है, बट यहाँ पर कोई भी फ्रेम ड्रॉप मुझे देखने को नहीं मिला। आप कितना भी रिकॉर्ड कर लो, इतना ज़्यादा हीट भी नहीं होगा, ओवर हीट भी नहीं होगा। एंड आपको कंसिस्टेंटली अच्छी फ्रेम रेट के साथ ही वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देगा। वहीं दोस्तों इसमें ना आपको फोर के सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट इसके अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस को यूज करने के बाद नहीं मिलता, बट ये है थर्टी एफ पी एस की वीडियो फोर के। एंड दोस्तों इसमें भी स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छी है। मैंने बहुत सारी वीडियो रिकॉर्ड की है थर्टी एफ पी एस की, सिक्सटी एफ पी एस की, बट यहाँ पर दोस्तों स्टेबिलिटी का मुझे कोई भी इश्यू नहीं आया। आपको इसके कैमरा में ओ एस का सपोर्ट मिलता है, जो ओ एस दोस्तों अच्छी तरीके से यहाँ पर वर्क करता है। फोर के थर्टी एफ पी एस या फिर full H D thirty F P S, इसमें हम टेलीफोटो लेंस पर स्विच कर सकते हैं, बट सिक्सटी एफ पी एस में हम यहाँ पर स्विच नहीं कर पाते इस स्मार्टफोन में। बाकी दोस्तों क्वालिटी, कलर्स या फिर कॉन्ट्रास्ट, शार्पनेस सभी का लेवल अच्छी तरीके से मेंटेन मिलता है, काफ़ी स्मूथ आपको वीडियो मिलती है। एंड स्काई का दोस्तों जो ब्लू कलर है वो अच्छे तरीके से नेचुरल रियलिस्टिक यहाँ पर हमें मिलता है। एंड दोस्तों आप सबको पता ही है सैमसंग के फ़ोन होते हैं वो कैमरे के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहते हैं।
तो गाइज ये है full H D sixty F P S की video S twenty four F E से। एंड यहाँ पर मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, यहाँ पर कुछ तो इम्प्रूव किया है सैमसंग ने, ये है इसका स्किन टोन। लास्ट ईयर जब मैंने S twenty three F E का जब रिव्यू किया था वहाँ पर भी देखा था, तो उसकी स्किन से यहाँ पर आपको स्किन टोन काफ़ी अच्छा नेचुरल मिलता है। एंड क्वालिटी स्टेबिलिटी बहुत ही अच्छी है इसकी फुल एच डी वीडियो की। चाहे आप रिकॉर्ड करो फ्रंट कैमरे से या फिर बैक कैमरे से, क्वालिटी बहुत ही अच्छी तरीके से मेंटेन मिलती है हमें। यहाँ पर आप देख सकते हो बैकग्राउंड में काफ़ी ज़्यादा हैवी सनलाइट है, बट फिर भी जो आप ग्रीनरी देख रहे हो वहाँ पर अच्छी तरीके से एडजस्ट कर रहा है। ये मेरा फेस भी दिखाई दे रहा है, ऐसा नहीं है कि एक्सपोजर बहुत हाई हो गया तो अच्छी तरीके से नहीं दिख रहा। ये थी क्वालिटी। एंड आप अगर वीडियो की या फिर इस वीडियो में ऑडियो की क्वालिटी सुनना चाहते हो तो ये भी सुन सकते हो, real audio quality of S twenty four F E. तो इस तरीके की वीडियो हमें मिलती है इस फ़ोन में।
और अभी गाइस आप जो वीडियो देख रहे हो या फिर ऑडियो सुन रहे हो, यह है इस S twenty four F E से पोर्ट्रेट वीडियो। एंड अगर आपको पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्ड करनी है ना तो आप यहाँ पर एक full H D thirty F P S and दूसरा है फोर के थर्टी एफ पी एस।
ये दो रिजोल्यूशन में आप रिकॉर्ड कर पाते हो। एंड पहले दोस्तों मैंने सैमसंग S24 का जो पोर्ट्रेट वीडियो आता है ना वो भी टेस्ट किया था, वहाँ पर मुझे कुछ दिक्कत फील हुई थी इसके एक्सिनोस चिपसेट में, बट अभी यहाँ पर वो कुछ दिक्कत मुझे फील नहीं हो रही है। एंड इस वीडियो का आउटपुट बहुत ही अच्छा आ रहा है। बात रही अगर स्किन टोन की या फिर यहाँ पर बैकग्राउंड में जो ब्लर है या फिर जो एज डिटेक्शन है वो काफ़ी अच्छी तरीके से मेंटेन कर पा रहा है। एंड इसमें अगर आपको जूम करना है ना तो आपको one X, two X and three X by using single camera इस तरीके से आप यहाँ पर इसमें जूम कर पाते हो। एंड अभी जो ये वीडियो है ना ये टू एक्स लेवल पर है, फोर के वीडियो थर्टी एफ पी एस की। तो इस तरीके की ऑडियो एंड वीडियो की क्वालिटी देखने को मिलती है, स्क्रीन भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। एंड पोर्ट्रेट वीडियो के लिए दोस्तों फ्रंट कैमरा हो या फिर बैक कैमरा हो, S24 FE में मुझे कोई दिक्कत फील नहीं हुई है। अच्छा डिटेक्शन है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी मेंटेन करता है एंड काफ़ी स्मूथ एंड स्टेबल वीडियो देखने को मिलती है।
और हाँ दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको बोल सकता हूँ कि इसमें आपको फायदा मिलता है, आप सेम एंगल से अल्ट्रा वाइड एंगल से फोटो खींचो एंड दूसरा है मेन कैमरे से फोटो खींचो, तो कभी कभी क्या होता है जो कलर चेंजिंग मिलता है हमें, अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस के फोटो में अलग कलर्स होते हैं एंड मेन कैमरे में अलग कलर्स होते हैं, बट आपको वो चीज़ इसमें फील नहीं होगी। आप यूज करो अल्ट्रा वाइड या फिर मेन कैमरा, आपको कलर्स बहुत ही अच्छे एंड नेचुरल मिलेंगे।
एंड आप इन चारों फोटोज को देख सकते हो, एक है ultra wide, one X, three X telephoto and चौथा है थर्टी एक्स जूम पर, क्योंकि हम यहाँ पर मैक्सिमम थर्टी एक्स तक जूम कर पाते हैं स्मार्टफोन में। एंड वहीं गाइस अगर आप इसके मेन कैमरा से कोई भी फोटो खींचोगे या फिर अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस को यूज करने के बाद फोटो क्लिक करोगे तो दोस्तों कलर्स, कॉन्ट्रास्ट एंड शार्पनेस का लेवल बहुत ही अच्छा है। वहीं दोस्तों एक्सिनोस चिपसेट है बट डिटेल्स का लेवल भी अच्छी तरीके से मेंटेन करता है। मैंने यहाँ पर दोस्तों बहुत सारी फोटोज क्लिक की है एंड कोई कुछ ऐसा मैं माइनस पॉइंट बोल सकता हूँ, ऐसी कुछ चीज़ मुझे इसमें फील नहीं हुई है। आप अगर वीडियोग्राफी करो या फिर फोटोग्राफी करो मेन कैमरा से या फिर अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस से, तो फोटोग्राफी में दोस्तों बहुत ही अच्छा आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छे नेचुरल कलर्स निकलता है। एंड वहीं दोस्तों अगर बात रही सेल्फीज की, तो सेल्फीज में डिटेल्स का लेवल दोस्तों लास्ट ईयर के एक्सिनोस से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव मिलता है, क्योंकि दोस्तों हमने S23 FE में भी फोटोग्राफी की थी एंड यहाँ पर S24 FE में भी की है। तो इन दोनों में से दोस्तों कैमरा में मैं बोल सकता हूँ कि इंप्रूवमेंट की है सैमसंग ने इस साल इस S24 FE में। एंड इसकी सेल्फी में आपको दो कलर टोन मिलते हैं, जैसा भी आपको पसंद आता है वहाँ से आप सेल्फी क्लिक कर सकते हो। और वहीं दोस्तों अगर देखेंगे ना इसके पोर्ट्रेट शॉट्स को, तो वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए हैं। यहाँ दोस्तों स्किन टोन है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुआ है इस एक्सिनोस में compare to last year's Exynos. And portrait photo दोस्तों आप वन एक्स से क्लिक करो, टू एक्स से थ्री करो या फिर थ्री एक्स पर क्लिक करो, आपको फोटो बहुत ही अच्छी मिलती है। एज डिटेक्शन काफ़ी अच्छा है, काफ़ी नेचुरल आपको कलर देता है। तो दोस्तों इसी के कैमरे में मैंने आपको एक ही चीज़ बोली है अल्ट्रा वाइड एंगल्स के वीडियो की, बाकी और कोई मैं इसमें माइनस पॉइंट नहीं बोल सकता। कैमरे के लिए दोस्तों आप ये डेफिनेटली स्मार्टफोन सेलेक्ट कर सकते हो, बहुत ही अच्छा परफॉर्म करेगा।
और गाइस यहाँ पर बात रहती है एक मेन चीज़ की, वो है इसका परफॉर्मेंस, because Exynos 2400e मिला है। ये दोस्तों 4 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पर बेस्ड एक सीपीयू है एंड जो हमें S24 series में एक्सिनोस 2400 मिला है ना, उससे थोड़ा सा डाउनग्रेड सीपीयू है। ये गाइस एक 10 कोर सीपीयू है जिसमें आपको एक्सलिप्स 940 जीपीयू मिला है। वहीं दोस्तों अगर आप इसके स्कोर देखोगे तो आपको इनटू तो बेंचमार्क के जो स्कोर है ना वो काफ़ी अच्छे मिले हैं, 1.5 मिलियन के करीब इसके स्कोर आते हैं। बट दोस्तों अगर बात रही यहाँ पर प्रैक्टिकल लाइफ की, यार अगर हमें डेली लाइफ में यूज़ करना है तो ये कैसा परफॉर्म करेगा, तो पहली एक चीज़ दोस्तों मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि आप अगर नॉर्मल टास्क करते हो, ठीक है, इसकी यूआई को कैसे भी यूज़ करो, कितना भी आप इसमें मल्टीटास्किंग करो, कितने भी एप्लीकेशन एक साथ यूज़ करो, तो भी दोस्तों इसमें आपको कोई ग्लिच वगैरह नहीं देखने को मिलता है। स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा, मतलब कैजुअल गेमिंग करो या फिर नॉर्मल यूज करो ना, कोई दिक्कत नहीं है, मक्खन की तरह फोन चलने वाला है। वहीं कहीं अगर आप बीजीएमआई खेलना चाहते हो, पबजी वगैरह गेम्स खेलते हो, तो गेमिंग के लिए दोस्तों इसमें आपको स्मूथ पर एक्सट्रीम प्लस का सपोर्ट मिलता है। वहीं कहीं अगर आप अल्ट्रा एच पर प्ले करना चाहते हो ना तो उसमें आपको अल्ट्रा तक का सपोर्ट मिलेगा। मतलब कहीं अगर आप बीजीएमआई वगैरह गेम खेलते हो ना तो आपको फिफ्टी सिक्स एफ से फिफ्टी एट एफ तक कंसिस्टेंटली आपको अच्छा फ्रेम रेट इसमें मिलेगा। एंड एक चीज गाइस मैं डेफिनेटली बोलना चाहता हूँ कि जो पुराने एक्सिनोस सैमसंग देती थी उससे ये काफी ज्यादा इंप्रूव सीपीयू है। क्योंकि दोस्तों जब मैंने S23 FE का रिव्यू किया ना तो मैं आउटडोर सिचुएशन में गया था, मैंने बहुत सारी वीडियोज रिकॉर्ड की थी, फोटोज खींची थी, तो उसके बाद जो S23 FE heat हुआ था उतना ज़्यादा ये हीट नहीं हुआ है। मैं भी इसको लेकर गया था, ठीक है, आउटडोर सिचुएशन में मैंने इसको यूज़ किया है, काफ़ी ज़्यादा फोटो क्लिक की है, पर ये इतना ज़्यादा ओवर हीट नहीं कर रहा था जितना लास्ट ईयर S23 FE कर रहा था। वहीं बाकी की चीज़ों के बारे में बात कर ले दोस्तों, तो ये चल रहा है अभी लेटेस्ट एंड्रॉइड 14 पर, वन you six point one पर। एंड एक चीज़ आपको अच्छी मिलती है इसमें दोस्तों, अगर आप इसको परचेस करोगे ना तो आपको सात साल तक ओएस अपडेट्स मिलने वाली है। मतलब सात एंड्रॉइड वर्जन लॉन्ग टाइम तक यूज करना है तो ये फैन एडिशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी यार तो ये तो लेटेस्ट स्मार्टफोन है, तो आपको इसमें बहुत सारे गैलेक्सी ए के फीचर्स तो मिलने ही वाले हैं। बाकी दोस्तों काफ़ी सारे फीचर है आपको इसमें, स्केच टू इमेज है, स्टूडियो वाले फीचर है, या फिर ऑब्जेक्ट इरेजर है, या फिर दोस्तों जो इसका लाइव ट्रांसलेट वगैरह जो कुछ सारे आपको फीचर मिलते हैं, फीचर से भरा हुआ है स्मार्टफोन। वहीं दोस्तों सिक्योरिटी के लिए आपको इसमें in display optical fingerprint sensor मिलता है एंड फेस लॉक भी मिलता है। एंड एक चीज दोस्तों मुझे पसंद आई, मैंने इसकी साउंड क्वालिटी सुनी है, जो इसके स्पीकर है उसकी आपको ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर मिलते हैं, एक ऊपर की साइड एक नीचे की साइड, बस उसकी जो क्वालिटी है ना वो बहुत ही अच्छी है, आपको एक सॉफ्ट साउंड मिलता है इसमें। वहीं दोस्तों स्टोरेज ऑप्शन की बात करें तो जो इसका वन ट्वेंटी एट जीबी वाला वेरिएंट है ना उसमें आपको U F S three point one मिलता है, एंड दूसरा दोस्तों टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला वेरिएंट है उसमें आपको यू एफ एस फोर मिलता है। वहीं गए आपको इसमें एन एफ सी का सपोर्ट भी मिलता है, सैमसंग डेक्स का सपोर्ट भी मिलता है। एंड हाँ दोस्तों इसमें ना L P D D R five X RAM हुई है, तो रैम टाइम काफ़ी अच्छा है, आपको लॉन्ग टाइम तक अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए तो ये आपको निकाल कर देगा। और कहते अगर थोड़ी सी बात रही इसके बैटरी की, तो आपको इसमें मिलती है four thousand seven hundred M H की बैटरी, बट चार्जिंग पीरियड में आपको मिली है ट्वेंटी फाइव वोट की। ये दोस्तों थोड़ी सी सैमसंग को इंप्रूव करने की जरूरत थी, बट अभी की नहीं है, ट्वेंटी फाइव वोट पर ही है सैमसंग तो। बट दोस्तों आपको इसमें reverse wireless charging and wireless charging ये दोनों फ्लेक्सिबल लेवल के फीचर इसमें मिलते हैं। एंड वहीं दोस्तों बात रही बैटरी लाइफ की, तो मैंने इसको चार्ज किया था हंड्रेड परसेंट एंड इसको लेकर गया था, कैमरा यूज किया था बहुत ज़्यादा। एंड मैं दोस्तों एक तो आपको बताऊँ ना, आप एवरेज यूजर हो ना, आप सुबह चार्ज करोगे इसको हंड्रेड परसेंट एंड पूरा दिन आपको निकालना है तो आपको ये स्मार्टफोन इजीली बैटरी बैकअप दे देगा। एंड वहीं दोस्तों इसका एस हम देखें तो छः से सात घंटे का बैटरी बैकअप आपको ये निकाल कर देगा। तो दोस्तों ये था Samsung Galaxy S24 FE एक नया फैन एडिशन सैमसंग की तरफ से। अगर गाइस आपको ये वीडियो पसंद आई तो नीचे लाइक का बटन मिलता है, वो जल्दी से दबा देना। वीडियो पसंद आ रही है, चैनल पर नए हो, ऐसी काफी सारी वीडियोस चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आज की वीडियो दोस्तों यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं हम सब नेक्स्ट वीडियो में नए स्मार्टफोन के रिव्यूज करा, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।